नमस्कार आप देख रहे हैं देश का नमबर वन हिंदी न्यूज चैनल न्यूज एट इन इंडिया मैं हूँ आपके साथ पूजा और अब देश दुनिया की तमाम आहम खबरों के लिए देखते हैं ताबरतोर 50 सियम योगी ने समाजवादी पार्टी पर माफिया को संजेक्शन देने का लगाया आरोप कहा प्रयाग राज के साज़िश करता का फोटो सोचल मीडिया पर हो रहा है वाइरल उमेश पाल हत्याकान पर योगी सरकार का बड़ा अक्शन अतिक एमद के खरीबी के घर चला बुल्डोजर अवैद संपति पर पीडियने की कारवाई प्रयाग राज में बुल्डोजर कारवाई के दौरान जफर अहमद के घर से मिली दो बंदू उक्तलवार भी की गई जब अतिक एमद और उसके करीबियों के खलाफ यूपी स्टेफ की कारवाई तेज दिल्ले अन्सियार में अतिक की प्रॉपर्टी तलाश की जा रही है स्टेफ की टीम ने ग्रेटर नॉइडा सेक्टर 36 में अतिक एमद की एक प्रॉपर्टी का पता लगाया लखनव में अतिक के फ्लाट पर प्रयाग राज पोलिस का च्छापा बेटे असद की तलाश में दबिश घटना के बाद फ्लाट में शूटर्स के रुखने की बात आई सामने लैंड क्रूजर और ब्रीन डेव्लू कार्वी जब प्रयाग राज के उमेश पालहत्याकांड मामले में पुलिस की बड़ी कारवाई यूपी स्टेफ ने घटना को अंजाम देने वाले तेरा शूटरों मेसेच है शूटरों की पहचान कर ली है अधिक हमद की पत्नी शायसता परवीन की अरजी पर कोट ने पुलिस से दो दिन में मांगी रिपोर्ट दो मार्च को मामले की अगली सुनवाई प्रियागराज पुलिस को सदाखत खान की 14 दिनों की रिमांड मिली स्टीफ ने आरोपी सदाखत को अलहबाद यूनिवर्सिटी के मुस्लिम हॉस्टल से गिरफतार किया था प्रियागराज में उमेशफाल हत्याकान जाच में पुलिस की 15 टीमों को लगाया गया जो दिन रात उन 13 लोगों की तलाश कर रही है जिनके नाम जाच में सामने आए है अबास संसारी की पतनी निखत की जमानत याच का खारज निखत पर अबास को जेल से भगाने की साज़श रचने कारो पोस्ट बजट वेबिनार में प्रिधान मंत्री ने शेहर विकास पर दिया जोर का नए शेहरों का विकास 21 सदी में भारत की नई पहचान बनाएगा दिल्ली में G20 देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक शुरू, दो दन तक चलने वाली इस वैठक में नौ देशों की विदेश मंत्री शामिल हो रहे हैं इस जैशंकर की दिल्ली में ब्रेजन की विदेश मंत्री से मुलाकाद विपक्षिय संबंधों को आगे बढ़ाने पर हुई चर्चा और वैश्रिक स्थिती के साथ साथ G20 के एजन्दे पर भी चर्चा हुई गलवान और तवांग में सैनिक संगहर्ष की बाद पहली बार चीन की विदेश मंत्री भारत आ रहे हैं दो मार्च को G20 विदेश मंत्रियों की बैठक में लेंगे हिस्सा विदेश मंत्री जैशंकर के साथ LSE विवाद पर हो सकती है चर्चा मध्यप्रदेश में शिवराज सरकार ने बजट पेश किया बजट में माईलाओं और किस्तानों पर जोर चिनाप की पहले मध्यप्रदेश सरकार का ये आखरी बजट है चिवराज सरकार ने करीब 3,14,000 करोर का बजट पेश किया बजट में एक लाख सरकारी नौकरी देने का बादा कॉलेजों की टॉपर छात्राओं को दी जाएगी इस कूटी बजट में किसी नए करका प्रस्ताब नहीं दिली में शराब घोटालू के खलाफ सड़क पर उतरे बीजट पी के निता के जिवाल सरकार के खलाफ किया प्रदर्शन पोस्टर बैनर लेकर की नारे बाजी इटेंडरिंग के विरोध में प्रदेश के सरपंच पहुंचे पंच कुला पोलिस ने सरपंचो को रुखने के लिए बैरिकेड लगाया और पानी की बॉच्छार की गए उतरप्रदेश के बादा में डीम और एसपी ने जेल में की छापे मारी इस जेल में बंद है मुखतार अंसारी जे पोलिस ने जेल की सुरक्षा विवस्था कलिया जाएजा चीन में बने ड्रोन के जरिये भारत लाए जा रहे हत्यार और ड्रग्स को अमरित सर बॉर्डर पर जब्द किया गया साइंटिफेक जाच के दौरान हुई का रवाई दिले के जेल में बंद ठग सुकेश चंदर शेखर ने एलजी को लिखे चिठी अधिकारियों पर जेल की CCTV फुटज लीक करने का लगाया आरोप चिठी लिकर का रवाई की मांग हर्याना के रौतक में दो लड़कों पर धारदार हथियार से हमला एक की मौके पर हुई मौट दूसरा गंभी रूप से खाये दिले की एक फैक्टरी में आग लगने से मचा हड़कंप मौकी पर पहुंची दमकल की 18 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया दिली में चार मंजिला इमारत आग लगने के बाद भरभरा कर गिरी आसपास के कई घरों को आग से पहुंचा नुकसान हादसे के बाद मची अफरा तफरी महराश्टर के कोलापूर में एक फ़रिचर के गोदाम में लगी भीशन आग दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया मध्यप्रदेश के सतना में एक टेंट हाउस में भीशन आग लगने से मची अफरा तफरी आग में जिलकर लाखों का सामार राग महराश्टर के ठाड़े में अंबरनाथ तफरी आग लगने से मची अफरा तफरी शर्ट सर्किट से आग लगने की जुताई जा रही है शंका वक्त रहते आग पर काबू पाए गया उतरप्रदेश के हापुर में कार और टैंकर में खुई टककर ददनाख हादसे में चार लोग की मौत एक बच्चा गंभी रूप से खाये उतरप्रदेश के इटाबा में नशनल हाईवे 19 पर वस और ट्रक के बीच टककर हादसे में पांच यातली गंभी रूप से घायल हुए महराष्ट के ठाने में अंबरनात वदलापूर पर दुकानों में लगी भीशनाग खड़ी गाड़ियों के सी एंजी टैंक में हुआ विस फोर्ट जम्मु कश्मीर के रांबर में बिजली लाइन की चपेट में आने से एक ट्रक ड्राइवर की हुई मौत रेलवे पर योजना निर्मान वाली जगे पर हदसा हुआ राजस्तान के उदैपूर में एक होटेल में बदमाशों ने की तोड़ फोर्ट खाने का बिल चुकाने की वज़े से शुरू हुआ विवाद होटेल में बदमाशों ने लगाई आग उत्तर प्रदेश के माऊ में पोलिस और बदमाशों की बीच मुढभेड 25,000 के इनामी बदमाश समेथ 6 बदमाशों को पोलिस ने धर्द बोचा उन्जाब के पट्याला में युनिवर्सिटी में चात्र की हत्या के मामले में पोलिस ने चार आरूपियों को गिरबतार किया ममूली विवाद में चाकू मार कर की गई थी हत्या उत्तर पुदेश के बरेली में कुत्तों के जुन ने बच्ची पर किया हमला घायल बच्ची की इलाज के दौरान हुई मौत जम्मो कश्मीर के डोडा में खुदाई के दौरान मिली प्राचीन मूर्तियां पत्थर पर बनी है अलग-अलग आकृतियां लोगों ने मूर्खियों का अतिहासिक महत्वा जानने के लिए पुरातत्वस तर्वेक्षन विभाग के से हस्तक शेप की मागती मुंबाई के बाबुलांग मंदिर में मिलावटी दूद से अविशेख करने पर शिवलिंग में आई दरार उत्तर प्रदेश के हर्दोई के रहने वाले परवतरोही अभिनीत ने बनाया रिकॉर्ड के दार काठा चोटी पर फैराया तिरंगा हिमाचल प्रदेश के लाल स्पिती में बर्फबारी से खिली वादियां सड़क पर दो से चार इंच तक बर्फ की परत बिची बर्फबारी की वज़े से गाड़ियों की आवज़ा ही पर पढ़ा सर हिमाशल प्रदेश की शेमला में बर्फबारी से खूबसूरत हुआ नजारा वादियां बर्फ से ढखी नजार आई हिमाशल के नरकंडा में बर्फबारी की वज़े से बर्फ की सफेध चादर में लिट्टे पहाड मौसम का लुथ फृठानी के लिए बड़ी संख्या में पहुंच रहे हैं सेलानी उतराखन के उतरकाशी में लगातार हो रही बर्फबारी गंगोत्री धाम में बर्फ की परत पिशी मौसम विभाग के मताविक कुछ दिनों तक जारी रहेगी बर्फबारी भारत जोडो यात्रा पूरी करने के बाद ब्रिटन पहुंचे राउल गांधी के आमरेज इनुवर्सिटी के एक लेक्चर में हुए शामिर ग्रीस में पैसेंजर ट्रेन और माल गाड़ी के बीच हुई टकर हादसे में 32 लोगों की मौत 85 लोग जखमी पैसेंजर ट्रेन में करीब 60-300 लोग सबाथ है मौसको से सिर्फ 100 किलमेटर दूर यूकरेन का ड्रोन उरता दिखा यूकरेन के ड्रोन के रूस की सीमा के अंदर तीन हमले का करने का दावा अमेरिका जन्द के बीच यूक्रेइन को दे रहा है हर संभब मदद अमेरिका ने यूक्रेइन के सैनिकों को ट्रेडिंग देने के साथ साथ 2 अरब डॉलर की सैनियल सहाइता देने का भी अलाग किया अमेरिका के नियू यूक में बर्फबारी से ब्यग्डे हालात घर और गाड़ियों में बर्फ की मोटी परत बिची नैशनल वेदर सर्विस के मताबिक अभी कुछ दिनों तक जारी रहेगी बर्फबारी